क्या आपने कभी सपना देखा कि आप प्राचीन शहरों की सडकों पर चल रहे हैं, खूबसूरत द्रिश्यों का लुट्फ उठा रहे हैं और खुद को यूरोपिय संस्कृती में डुबो रहे हैं। आल्ट्स की बरफीली चोटियों से लेकर भूमध्य सागरिये तटों तक यूरोप में घूमने के लिए कई मुहक स्थल हैं। चलिए यूरोप के शीर्श बीस थानों का पता लगाएं। बीसवा नंबर लिस्बन पुर्टगाग तैगस नदी के किनारे बसा लिस्बन अपने शांदार अतीत और द्रिश्यों से यात्रियों को आकर्शित करता है। पंद्रवी से सत्रहवी शताबदी के खोज करताओं के लिए लॉंच पैड के रूप में यह पुर्त गाली रत्न समुदरी इतिहास में अंकित विरासत का दावा करता है। नदी के किनारे स्थित सोलहवी शताबदी के बेलिम टॉवर को देखते हुए कोई भी बीते रोमाच की गूंच सुन सकता है। सेंट जॉर्ज कैसल की चोटी पर जाए जो पुराने लिस्बन के मनोरम द्रिश को दिखाती है और शहर के द्रिश को निखारने वाली मूरिश कलाकृती है। संख्या 19 गुल्फॉस आइसलैंड में है। यहां आग और बर्फ का अनोखा मिलन देखें जहां आइसलैंड की भव्यता इंतजार कर रही है। दक्षेनी आइसलैंड के जंगली परिद्रिश में गुल्फॉस का मनोरम द्रिश है। ग्लेशेरों से आने वाला यह प्राकृतिक आश्चर्य अपनी सौंदर्यता से मोहित करता है। ओल्फॉस नदी का तीन स्तरों में गहरी घाटी में उतरना सच में विस्मयकारी है। एथेन्स जो की ग्रीज के भूभाग मिस्थित एक प्राचीन नगर है, लोक्तंत्र और पश्चिमी संस्कृती के उदगम स्थल के रूप में प्रसिद्ध है। इसकी पुरानी सडकों पर भ्हमन करें, जहां आपको पाचवी शताब्दी इसा पूर्व का इतिहास मिलेगा, जो सरक्षित है। एक्रोपोलिस के पवित्र प्रांगण में विचर्ण करें, जहां आप व्यूस के प्राचीन, मंदिर और पार्थेनन जैसे विख्यात समारकों का अवलोकन कर सकते हैं। सत्रहवे स्थान पर जाए। मोंटेनेग्रो के कोटर खाड़ी में, इसकी प्राकृतिक गोद में बसे एक स्वर्गिय खंड का पता लगाएं, जहां कोटर की खाड़ी पहाड़ों के बीच एक गुप्त फुस्पुसाहट के समान प्रकट होती है। उस आकरशक द्रिशक को देखें जहां नीला पानी चटानों के किनारे मध्ययुगीन गावों से घिरे तटों को छूता है। पुरानी पत्थर की सडकों पर चलें, जहां चर्च सदियों के इतिहास और चिंतन के मौन गवाह हैं। सोलहवा नंबर पिरान स्लोवेनिया स्लोवेनिया इतट पर बसा एक रत्न जो वेनेशियन प्रेरित वास्तुकला और समरिध इतिहास का दावा करता है। तार्टिनी स्क्वायर में घूमें और शहर की दीवारों से लुभावने द्रिश्यों को देखें। वेनेशियन घर का पता लगाते हुए इसके अतीत में गोता लगाएं और एड्रियाटिक सागर इटली और क्रोएशिया के द्रिश्यों के लिए स्ट्रीट जॉर्च चर्च की घंटी टौवर पर चड़े। पिरान में रेतीले समुदर तट नहीं है लेकिन इसकी चट्टानी तट्रेखा समुदर के किनारे धूप सिंकने का अनुठा अनुभव देती है। सैन मारको स्क्वायर से अपने सफर की शुरुवात करें जहां डोगे का महल वेनिस की शान का प्रतीक है। इस जलिय सामराज्य के द्रिश्य के लिए स्ट्रीट मार्क बेसिलिका की उचाईयों पर चड़े। इसके पुलों पर चड़े जो वेनिस की भावना का प्रमाण है। 14. बुडापेस्ट हंगरी जहां हर कोना कहानिया सुनाता है। राजसी डेन्यूब नदी से लेकर बारोक, नियो क्लासिकल और आठ नोव्यू शैलियों की शानदार वास्तुकला तक बुडापेस्ट अपने आकर्शन से आपको मंत्रमुग्ध कर देगा। यहां आप बिना पैसे खर्च किये मुफ्त गाइड़ेट टोर, हीरो स्क्वायर जैसे प्रतिष्ठित स्थलों की सैर या शहर के पार्क में शान्थ पिकनिक मना कर स्थानिय जीवन का आनंद ले सकते हैं। 13. अलहंब्रा, स्पेन अलहंब्रा की खोज करें, जो स्पेन के ग्रेनेडा में स्थित एक लुभावने महल का किला है। इस मनोरम परिसर में घूमते हुए, आप पुराने इतिहास में डूब जाएंगे, जहां कभी इसाई राजाओं ने बिचर्ण किया और कोलंबस ने सफलता पाई। अनूठे वास्तुशिर्प शैलियों की प्रशंसा करें, और इसकी कला और उद्ध्यानों की अध्भुत्ता में डूब जाएं। पुनरजागर्ण के रहसियों को उजागर करते हुए, फ्लोरेंस यूरोप को अंधकार से बाहर निकालने वाला प्रकाशमान बनता है। पेडिसी की भव्यता के प्रमान पिट्टी महल में वैभव का आनंद लें। दूवों के वास्तुशिल्प चमतकार को आश्चर्य से देखें, फ्लोरेंस को महिमा के शिखर पर देखें। ग्यार हवा नंबर लंदन, UK यहां इतिहास से रूबरू हों, जहां पुराने महलों में राजाओं की दास्ताने जीवन्थ होती हैं। बकिंगम पैलेस से लेकर टौवर ओफ लंदन तक हर भवन ब्रिटिश धरोहर को साकार करता है। नाइट्स ब्रिट से कारनेबी तक खरीदारी का मजा लें, शहर की जिन्दादिली का अनुभव करें। आधुनिक और पारंपरिक के मिश्रण के बीच, ट्यूब का उप्योग कर लंदन के रास्तों में आसानी से घुमें। बर्लिन जर्मनी, नवाचार और संस्कृती का केंद्र है। इसकी पुरानी विरासत और जीवन्त वर्तमान का अनुभव करें। बर्लिन के प्रसिध इस्ट साइड गैलरी में जाकर बर्लिन की प्रसिध दीवार पर बने रंगीन भित्तिचित्रों को देखें। बर्लिन यूरोप की पार्टी राजधानी, सस्ती और जीवन्त नाइट लाइफ से लुभाती है। एंस्टरडम में नीदरलैंड, घुमावदार नहरें इतिहास और आकर्शन से भरे शहर को दर्शाती है। एनी फ्रेंट की डायरी के भावुक पन्नों के माध्यम से उसकी छिपी दुनिया की खोज करें। महत्वपूर्ण संग्रहालियों में यूरोप की बेशकीमती कलाकृतिया हैं, जबकि रेंबरांट और वैन गौग संग्रहाले कला को सम्मान देते हैं। हिनेकें ब्रुवरी में डच परमपरा का आनंद लें, जहां विरासत के बीच फेंदार खुशी आपका इंतजार कर रही है। आठवा, प्राग, चेक गनराज्य प्राग का अनवेशन करें, एक शहर जो अशांत इतिहास से भरापर आकर्शन से लबालब है, जिसे यूरोप में एक महत्वपून स्थान प्राप्त है। युद्ध के निशानों के बाद भी, प्राग का पुराना शहर अपनी अदवितिय सुन्दर्ता और धनी विरासत से मोह लेता है। पैदल अनुकूल स्थलों पर चलें। प्राग महल के पीछे से निकलें, यहूदी बस्ती से गुजरें और चाल्स ब्रिच को पार करें। सूरज डूपते ही वेंसेसलास स्क्वायर की जीवन्तता में खो जाएं, जहां रोमाचक नाइट लाइफ है। इस्तामबुल घूमें जो पूर्व और पश्चिन का मिलंस्थल है, संस्कृतियों और परंपराओं का संगम प्रस्थुत करता है। बोस्पोरस जलड मुरुमध्य की राजसी सुन्दर्ता पर चकित हों, और हागिया सोफिया के माध्यम से इस्तामबुल के विविध इतिहास की खोज करें। तोपकापी महल की अध्भुत इतिहास में डूबें और ग्रेंड बाजार की भूल भुलिया में खो जाएं, जो खजाने की तलाश में एक स्वर्ध है। छटे स्थान पर गेरांगर फजॉड नौर्वे हैं। नौर्वे के गेरांगर फजॉड में अंदेखी सुन्दर्ता और छिपे खजाने का अनुभव करें, जो प्राचीन परिद्रिश्य और गहरे नीले पानी के बीच में हैं। इस सुन्दर फजॉड पर एक अग्धुत यात्रा पर निकलें। साथ बहनों की प्रेम कथाओं में जर्नों का रुमाच और दुलहन के घुंगट का आध्यात्मिक संगम होता है। कैसकेड जहां चट्टानों की बीच शांती का अनुभव होता है। बार्सिलोना, स्पेन बार्सिलोना की चहल पहल में खो जाए, एक सक्रिय शहर जहां पुरानी सभ्यता और आधुनिक वास्तुकला का मेल है। एंटोनी गौडी की अध्धुत वास्तुकला देखें, जिसमें विख्यात ला सग्रादा परिचित भी है, जो निरंतर प्रक्ती का संकेत है। लारामबला की सजीव सडको पर तहलें, इस मेडिटेरिनियन मोती की संस्कृती और खानपान के शांदार संगम का लुथ उठाए। बार्सिलोना की जीवंत सडको और धूप में नहाए कामों में कैटेलोनिया के दिल की तलाश करें। दबरोवनिक की खोज करें, एक मनमोहक शहर जो छोटा हो सकता है परन्तु अपने आकर्शन में विशाल है। 40,000 से कम लोगों के साथ यह समुदरी चमतकार अपनी पुरानी दीवारों और समुदरी धरोहर के लिए लोगों को आकर्शित करता है। हर वर्ष मनाये जाने वाले स्ट्रीट वैले जो उत्सव की भावना के साथ इसकी सडकों पर घूमें। दबरोटनिक के अनोखे माहौल और समरिध इतिहास के साथ आप भूमध्य सागरिय वैभव के बीते युग में चले जाएंगे। तीसरा स्थान सेंटोरिनी, ग्रीस एजियन सागर में सेंटोरिनी के आकर्शक द्वीट पर जाएं जो शीर्ष यात्रा प्रकाशनों द्वारा प्रशंसित एक प्रतिष्थित गंतव्य है। मनोरम द्रिश्यों और सक्रिय ज्वाला मुख्यों के बीच इसके आकर्शक गाव यात्रियों को खीचते हैं। फिरोस की चट्टानों पर घूमें और ज्वाला मुख्ये मिक्टी से बने पकवानों को आजमाएं। अद्भुद सूर्यास्त देखें और सेंटोरिनी की लुभावनी सुन्दर्ता में खो जाएं जो इसे यादगार आरामगाह बनाती है। नमबर दो पेरिस त्रांस। रोमास और वैभव का कालातीत शहर पेरिस सांस्कृतिक समरिध्धी और पाक्तला के आनंद का एक बहुरूप दर्शक प्रस्तुत करता है। सीन के किनारे प्रतिष्ठित एफिल टौवर से लेकर लोवर की भव्यता तक पेरिस इतिहास और कलात्मक प्रतिभा का खजाना है। नोट्रे डेम और सेक्रेकोर जैसे वास्तुशिल्प चमतकारों को देखकर आश्चर्य च्कित हो जाएं और साथ ही हावते कौचर और स्वादिष्ट व्यंजनों का आनंद लें। वर्सेल्स की भव्यता का आनंद लें और पेरिस के अनूठे आकर्शन में खो जाएं। पहला रोम इटली रोम की शांदार विरासत का अन्वेशन करें जहां प्राचीन आश्चर्य और आधुनिक्ता मिलते हैं। कोलोसियम की अद्भुत्ता को निहारें जहां गलेडियेटरों की वीर गाथाई बसी हैं। वेटिकन सिटी जाए जहां सेंट पीटर्स बेसिलिका माइकल एंजेलो की कलाकृतियों से सजा है और बुधवार को पोप के दर्शन संभव हैं। रोम के गौरवशाली इतिहास और सजीव वर्तमान से आपकी अद्वितिय यात्रा का आगाज होता है जो इतिहास और आस्था की गहराई में ले जाती है। यदि यह वीडियो उपयोगी लगे तो लाइक करें और और जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें।